दोस्तों, अगर आप भी अपने घर में टाइल लगाना चाहते हैं और आपका घर कितना भी स्क्वायर फीट है, हज़ार स्क्वायर फीट है, आठ सौ स्क्वायर फीट है, दो हज़ार है, पंद्रह सौ है, तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। चाहे आप बिल्डर हैं, कंट्रैक्टर हैं, या फिर आप एक मिस्त्री हैं, या फिर मकान मालिक हैं, तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको जो घर में अपने टाइल लगाना है वो टाइल का खर्चा, साथ में इसमें कितना हमारा मटेरियल जैसे कि सीमेंट, सैंड, इसमें कितना हमारा लेबर खर्च आ जाएगा, और फिर साथ में ये भी बताऊंगा कि इसमें जो हम इपॉक्सी यानी ग्राउटिंग करते हैं टाइल लगाने के बाद, वो सब मिला जुला के आपको कितना खर्चा आने वाला है। आपका एरिया घर का चाहे हज़ार स्क्वायर फीट हो, दो हज़ार स्क्वायर फीट हो, चाहे जितना भी हो, मैं यहाँ एक आपको थंब रूल बताऊँगा। उस थंब रूल से सिर्फ आप एक से दो मिनट में आप अपने टाइलिंग का खर्चा घर में निकाल सकते हैं। टाइल, लेबर प्लस मटेरियल जितना भी लगता है सब कुछ का एक साथ आप निकाल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू कर। दोस्तों, उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, और साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
तो दोस्तों अब वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं ये जो हमारा एक घर है, लगभग ये 20 फीट ऐसे है और 50 फीट ये ऐसे है। तो 20 इंटू पचास आप करेंगे तो ये हमारा 1000 स्क्वायर फीट का ये हमारा घर है। और इसमें जो हम टाइल चूज किए हैं दो बाई दो का हम यहाँ पे टाइल लगा रहे हैं। तो देखिए दो बाई दो की जो टाइल आती है इसमें आपको बेंड कम मिलता है। वहीं बहुत लोग दो बाई चार का जो टाइल लगाते हैं उसमें थोड़ा बेंड ज़्यादा देखने को मिलता है, इसलिए मैं कहता हूं कि आप दो बाई दो का टाइल लगाएं तो बेटर रहेगा। और दोस्तों इसमें मैं जो टाइल यूज कर रहा हूं वो हम कजारिया का यूज कर रहे हैं। कजारिया बहुत अच्छी ब्रांड है, आप सब जानते होंगे, और अच्छी टाइल भी आती है इसकी और सही रेंज में मिल जाती है। तो मैं यहाँ कजारिया का टाइल यूज कर रहा हूँ। तो जो दो बाई दो का जो हम टाइल यूज कर रहे हैं तो टोटल मतलब एक टाइल का जो एरिया हमारा निकल के आता है लगभग चार स्क्वायर फीट हमारा एक टाइल का एरिया निकल के आता है, ठीक है। तो अब हम क्या है कि हम यहाँ पे एक हज़ार स्क्वायर फीट घर के लिए टाइल निकाल रहे थे, तो उसमें क्या है कि हम 800 स्क्वायर फीट हम यहाँ पे एरिया यूज कर रहे हैं। अब 200 स्क्वायर फीट आप बोलेंगे कि कहाँ गया, तो 200 स्क्वायर फीट जो एरिया है दोस्तों वो जैसे मान लीजिए आप घर बनाते हैं तो उसमें बहुत सारा आप कमरों का दीवार हो गया, आउटर की दीवार हो गई, उसमें हम आगे पोर्च का एरिया छोड़ते हैं, सीढ़ी का एरिया छोड़ते हैं, तो 200 स्क्वायर फीट उसके लिए मैंने जगह छोड़ दिया है। तो यहाँ 800 स्क्वायर फीट मैं टोटल एरिया ले लिया हूँ। तो हमारे मेरा एक टाइल जो था वो चार स्क्वायर फीट का, तो टोटल एरिया जितना है उसे हम चार से डिवाइड कर देंगे, दो सौ हमारा क्या हो गया यहाँ पे टाइल लगने वाली है नंबर, ठीक है। अब 200 पीस टाइल हमारी लगेगी। अब इसमें क्या था कि हम 200 यानी कि जो हमारा टाइल लग रहा था, अब हमारा एक पेटी में देखिए एक पेटी जो कजारिया का हमने टाइल लिया था उसमें हमारा आता है चार पीस, ठीक है, चार पीस टाइल होता है, तो चार पीस इंटू चार, तो यानी कि सोलह स्क्वायर फीट आपकी एक पेटी में टाइल होती है। बहुत जगह पाँच पीस भी होता है, लेकिन मैं जो लिया हूँ यहाँ पे चार पीस है, तो इसलिए मैं चार पीस के हिसाब से बता रहा हूँ। यहाँ मेरा 200 पीस टाइल निकल के आ गया था और एक पेटी में मैं आपको बताया था कि चार पीस टाइल होती है, तो 200 को चार से हम डिवाइड कर देंगे तो लगभग मेरी 50 पेटी यहाँ पे टाइल लगने वाली है, ठीक है। अब यहाँ मैं 55 पेटी ले लिया हूँ, इसलिए ले लिया हूँ क्योंकि देखिए जब आप कमरों में लगाते हैं फिर या जितना भी है तो आप उसमें स्कर्टिंग भी लगाते हैं, चार चार इंच की स्कर्टिंग होती है, तो स्कर्टिंग के लिए भी हमें टाइलें चाहिए होती है, तो हम यहाँ इसलिए हम पचपन पेटी ले लिए हैं टाइल। एक पेटी टाइल का जो कीमत है वो एक हज़ार पचास रुपया है। कजारिया की जो टाइल मैं यहाँ ले रहा हूँ दोस्तों, ये कजारिया की, ये मुझे जो लगभग पड़ गया है साठ रुपया स्क्वायर फीट पड़ गया है, साठ से पैंसठ रुपया स्क्वायर फीट पड़ गया है। मार्केट में वैसे तो चालीस से लेके और आपको अस्सी नब्बे तक कजारिया की टाइल मिल जाती है, लेकिन जो अच्छी टाइल है वो आपको लगभग पचास से साठ सत्तर तक मिल जाती है। तो मैं यहाँ साठ रुपये के आसपास एक अपना कजारिया का टाइल जो है साठ से पैंसठ रुपये के आसपास ले लिया हूँ। तो जो मेरा यहाँ पे सोलह फीट माल था एक पेटी में, तो सोलह फीट माल का जो मुझे एक पेटी का दाम पड़ा है वो एक हज़ार पचास रुपये पड़ा है। तो मेरा टोटल लग रहा था पचपन पेटी, ठीक है। तो एक हज़ार पचास इंटू पचपन कर दिए तो मेरा जो टोटल टाइल का पैसा निकल के आया सत्तावन हज़ार सात सौ पचास रुपये निकल के आ गया, ठीक है। अब बात आ जाता है कि सीमेंट, कि सीमेंट कितना लगेगा भाई। तो सीमेंट के लिए देखिए आप एक चीज़ आपको याद रखना है, सीमेंट के लिए ये याद रखना है कि ये ये थंब रूल की मैं बात कर रहा हूँ। अब थंब रूल कहेंगे कि आप थंब रूल क्या होता है, ये कैसे निकाल दिया। देखिए दोस्तों, साइट पे बहुत जगह काम कराया जाता है, हमें पता होता है डेली मतलब काम करा के या बहुत जगह हमें एक रूल बन जाता है कि हमें पता चल जाता है कि इतने एरिया में कितना हमारा वहाँ पे सीमेंट यूज हो रहा है। तो फ्लोर टाइल की यहाँ बात हो रही है, तो फ्लोर टाइल में हमारा क्या होता है कि हम उसमें सीमेंट जो है हम मसाले में भी डालते हैं, जैसे कि अपने सैंड के साथ मिक्स करते हैं, फिर टाइल को चिपकाने के लिए भी हम उसमें मसा सीमेंट नीचे लगाते हैं उसका घोल बना के, ठीक है। तो उसमें जो सीमेंट हमारा थंब रूल के हिसाब से लगता है ये लग जाता है zero point zero two seven cubic feet. कितने में? एक फीट में, एक स्क्वायर फीट में, सॉरी, इतना हमारा सीमेंट लग जाता है, ठीक है। अब तो हमारा टोटल एरिया था 800 फीट, 800 स्क्वायर फीट, तो 800 से इंटू इतना आप कर दिए। सिंपल से आपको क्या करना है, जितना भी एरिया रहे आपको इतना से बस उसको मल्टीप्लाई कर देना है। जब इतना से आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको टोटल बैग में निकल के आ जाएगा। तो जब हम 800 से इंटू zero point zero two seven कर रहे हैं तो हमारा लगभग 22 बैग हमारा सीमेंट 800 स्क्वायर फीट के एरिया में लग रहा है। तो हमारा जो अभी सीमेंट का दाम है वो तीन सौ अस्सी रुपया है। आप देखिए टाइल के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत अच्छी सीमेंट यूज करें, आप कोई भी पीपीसी मार्केट में अवेलेबल है, बिरला का, अल्ट्राटेक का नॉर्मल जो सीमेंट होता है, जेके का, फिर माइसेम का, कोई भी लगा सकते हैं। तो लगभग साढ़े तीन सौ से चार सौ के बीच में अभी सीमेंट आपको मिल जाएगा। तो मैं तीन सौ अस्सी रुपये मुझे यहाँ मिला है, तो इसलिए मैं लिख लिया हूँ। तो बाईस बैग मेरा सीमेंट लग रहा था, तो बाईस इंटू तीन सौ अस्सी कर दिए तो टोटल मेरा सीमेंट पैसा लग रहा है आठ हज़ार तीन सौ साठ रुपये। अब आ जाता है कि बालू कितना लगेगा भाई। तो बालू देखिए, आपको फिर यहाँ पे थंब रूल का बात कर रहे हैं, जो काम कराया जाता है उसमें हमें पता है कि यहाँ पे एक स्क्वायर फीट का टाइल अगर आप लगाते हैं तो उसमें आपको 0.36 क्यूबिक फीट बालू लग जाता है उसका मसाला बना के टाइल के नीचे लगाने के लिए, ठीक है। तो हमारा जो क्या है कि 0.36 और इंटू आठ सौ टोटल एरिया में हम टाइल लगा रहे थे, तो हम क्या करेंगे 0.36 यानी 0.36 इंटू आठ सौ से सीधा मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये गुणा कर लेंगे, तो हमारा जो टोटल निकल के आ जाएगा बालू वो निकल के आ जाएगा दो सौ अट्ठासी क्यूबिक फीट, लगभग 300। अब हमारा जो मार्केट में है एक क्यूबिक फीट का अभी जो रेट है मेरे यहाँ वो है चालीस रुपया, ठीक है। तो हम दो सौ अट्ठासी इंटू चालीस कर दिए तो जो टोटल हमारा बालू का खर्चा निकल के आया ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस रुपया निकल के आया। अब आ जाता है दोस्तों कि इसमें अब हमारा लेबर भी आता है, ये सब जितना भी एरिया था 800 स्क्वायर फीट का, उसमें अब मान लीजिए आपको लेबर चाहिए टाइल लगाने के लिए, तो हमारा टोटल एरिया था 800, मेरे यहाँ जो लेबर ले रहा है वो पंद्रह रुपया ले रहा है, आपके यहाँ जो भी हो आप वहाँ यहाँ जोड़ सकते हैं, तो बारह हज़ार रुपया मेरा लेबर का हो गया। फिर उसके बाद आता है क्या कि फिर टाइल लगाने के बाद हम उसमें ग्राउटिंग करते हैं, इपॉक्सी लगाते हैं। तो लगभग देखिए दोस्तों कि 1000 स्क्वायर फीट के एरिया में लगभग जो आपका 10 केजी यहाँ पे ग्राउटिंग लग जाती है। तो मेरा 800 स्क्वायर फीट एरिया था तो यहाँ 8 केजी मेरा लगभग 8 से 10 केजी यूज हो रहा है। तो जो टोटल मेरा यहाँ पे खर्चा होगा ग्राउटिंग में वो पाँच हज़ार रुपये यहाँ मैं ले लिया हूँ। तो जब आप टोटल इसको सबको जोड़ेंगे, जो मेरा टाइल यहाँ पे सत्तावन हज़ार सात सौ पचास था, फिर मेरा बाईस बैग सीमेंट का आठ हज़ार तीन सौ साठ रुपये, फिर सैंड का जो बालू का था ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये, labour rate मेरा बारह हज़ार रुपये का हो गया था, ग्राउटिंग मेरा चार से पाँच हज़ार का हो गया था। टोटल आप जोड़ेंगे तो आठ सौ स्क्वायर फीट के एरिया में चौरानवे हज़ार छः सौ तीस रुपये आपका टाइल कराने में खर्चा होने वाला है। तो दोस्तों मान के चलिए कि एक हज़ार स्क्वायर फीट के एरिया में आपका जो टोटल खर्चा होगा वो नब्बे से एक लाख रुपये आपका लगभग यहाँ पे खर्चा होने वाला है।